Hello dear students, good morning, good evening all of you. हम बात कर रहे हैं Balance Sheet finalization की, और Balance Sheet finalization के आज के लेक्चर में हम बात करने वाले हैं प्रोविजंस या एडजस्ट अगेंस्ट प्रोविजंस। हमें प्रोविजंस क्यों बनाना होता है, उसकी नीड क्यों होती है और प्रोविजंस कैसे बनाते हैं, ये सब कुछ आज हम इस लेक्चर में कवर करने वाले हैं। हमने प्रीवियस क्लास में देखा था कि जब भी आप किसी की भी बैलेंस शीट्स प्रिपेयर करें, किसी भी फाइनेंशियल ईयर की बैलेंस शीट प्रिपेयर करें, उस समय आपको प्रीवियस ईयर की बैलेंस शीट एक बार देख लेनी चाहिए। इससे आपको यह आइडिया हो जाता है कि एक्चुअल में कौन-कौन से ऐसे एक्सपेंसेस होते हैं जो 12 महीने के होते हैं, जिनको हमें नेक्स्ट ईयर, अ, प्रोविजंस के रूप में ले जाना होता है। अब एक्चुअली प्रोविजंस की एंट्री होती क्यों है? जैसे फॉर एग्जांपल हमने थ्योरिकल कंसेप्ट के अंदर डिटेल में कवर किया था, लेकिन वो हो सकता है आपसे कहीं मिस हो गया हो, आप भूल गए हो। नॉर्मली सर ये रहता है कि फॉर एग्जांपल जनवरी का अगर कोई पेमेंट है वो आप फेब में करते हो, ठीक है। फेब का अगर कोई पेमेंट है आप उसे मार्च में करते हो, और मार्च का अगर कोई पेमेंट है उसे आप अप्रैल में करते हो। इन दोनों का फाइनेंशियल ईयर सेम होता है, इन दोनों का फाइनेंशियल ईयर भी सेम होता है, लेकिन इन दोनों का फाइनेंशियल ईयर सेम नहीं होता है। अगर आप मार्च का पेमेंट अप्रैल में करेंगे तो ये इस ईयर का एक्सपेंसेस माना जाएगा, और ये है सर हमारा फाइनेंशियल ईयर 23-24। मार्च मंथ का अगर आप कोई भी एक्सपेंस है जिसका पेमेंट आप अप्रैल में कर रहे हैं तो उसके लिए आपको प्रोविजंस बनाने की जरूरत होती है। उसके लिए आपको प्रोविजंस बनाने की जरूरत होती है। प्रोविजंस कैसे बनाते? कोई भी एक्सपेंसेस होगा उस एक्सपेंसेस को आप डेबिट करेंगे टू एक्सपेंसेस पेबल। जो भी एक्सपेंसेस है बस उसको आप पेबल में ले जाइए, और पेबल का जो हेड है या तो आप उसको प्रोविजंस रखिए या फिर आप उसको अदर करंट लाइबिलिटीज भी रख सकते हैं। चलिए Practical देखते हैं कैसे होता है। अब से ये हमारी बैलेंस शीट है। बैलेंस शीट्स में आप जाते हैं, यहाँ पे बैलेंस शीट्स में आप यहाँ पे जाएंगे, यहाँ पर आपको दिखेगा प्रोविजंस, ठीक है। ये प्रीवियस ईयर के प्रोविजंस हैं। ऑडिट फीस पेबल अभी भी से 21,192 है, हम फाइनेंशियल ईयर 21 अप्रैल 2023 से 31 मार्च 2024, ठीक है। ऑडिट फीस पेबल है सर 2191 और इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंसेस पेबल है 29705। ये हमने क्या किया था, प्रीवियस ईयर के एक्सपेंसेस थे जो हम इस साल में पेमेंट करेंगे। ये प्रीवियस ईयर का प्रोविजन है। अब ये जो प्रीवियस ईयर का प्रोविजन 29705 उसका पेमेंट हमने किया ही होगा इस साल में, तभी जाके ये प्रोविजंस की एंट्री पास हुई है। तो देखते हैं सर ये पेमेंट कहाँ से, इलेक्ट्रिसिटी पेबल है। <clears throat> अब आपको ये ध्यान रखना है कि सर इलेक्ट्रिसिटी का पेमेंट कौन से बैंक से होता है। फॉर एग्जांपल आपके पास में चार पांच बैंक है, आपको ये समझ नहीं पड़ रही है कि सर कौन सी बैंक से होगा, तो आपको उसके लेजर में जाना है और इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंसेस आप सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर सर वो बैंक आ जाएगी जिस बैंक से आपने पेमेंट किया हुआ है। अब आप यहाँ पे देखेंगे फर्स्ट पेमेंट हमने किया है सर 15 अप्रैल 2023 को 29,705। अब ये पेमेंट कौन से मंथ का था जो हमने पे किया? ये पेमेंट था सर मार्च मंथ का जो हमने अप्रैल मंथ में पेमेंट किया। अब ये अप्रैल मंथ में हमने इसकी एंट्री की है तो ये एक्सपेंसेस कौन से ईयर का माना जाएगा? अप्रैल मंथ में, यानी कि फाइनेंशियल ईयर 23-24 का माना जाएगा। लेकिन एक्चुअल में ऐसा नहीं है, ये एक्सपेंसेस 22-23 का है। तो अब यहाँ पर इसको हम चेंज कर लेंगे, इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंस की जगह हम electricity expenses payable entry pass करेंगे, ठीक है, क्योंकि वो पेमेंट पेबल था जो हम पे कर रहे हैं। तो अब अगर आप इस तरह से एंट्री पास करेंगे तो यहाँ पर आपकी ये एंट्री हट गई, ये एंट्री आपकी यहाँ से हट गई। क्यों हट गई? क्योंकि वो एक्सपेंसेस मार्च मंथ का था जो हमने इस मंथ में, इस ईयर में पे किया। अब एक्सपेंसेस पेबल का लेजर्स अगर आप देखेंगे तो अब क्या हो गया सर, ये जीरो हो गया। अब क्या हो गया, जीरो हो गया। अब Balance Sheet में जाके देखेंगे तो balance sheet, current liabilities, provisions, अभी यहाँ पर आप ओपनिंग बैलेंस यस और ट्रांजैक्शन यस करेंगे तो ये क्या हो गया सर, जीरो हो गया। तो प्रीवियस ईयर का कोई भी अगर प्रोविजंस है तो उसके सामने अगर आपने पेमेंट किया हुआ है तो आपको उसको क्या करना है, एडजस्ट करना है। अब बात करते हैं कि सर इस साल आपको फिर से प्रोविजंस बनाने की जरूरत पड़ेगी क्या, DAL इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंसेस। अब सर यहां पर अगर आपको दिख रहा है तो ये सिर्फ 11 एंट्री है, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, ये 10 एंट्री है, यानी कि मार्च मंथ में भी आपने पेमेंट किया ही होगा, इसको भी आपको चेक करना है। तो ये expenses Axis bank OD account से पेमेंट हुआ है। अब यहाँ पर सर एक्सपेंसेस ओडी अकाउंट है, उसको अपन ओपन कर लेते हैं। ये यहाँ दिख नहीं रहा है क्योंकि क्लोज हो चुका है, इसलिए F12 करेंगे। अब यस यस करेंगे तो ये आपको दिख जाएगा। अब ये क्लोज कब हुआ सर, फरवरी में ही क्लोज हो गया, तो पेमेंट कहाँ से करेंगे? तो उसके बदले से दूसरे पेमेंट आपके कहाँ से हो रहे हैं, बैंक ऑफ बड़ौदा इससे हो रहे हैं। तो इसमें आप देखेंगे कि एक्चुअल में आपका इलेक्ट्रिसिटी पेबल का अमाउंट कुछ हुआ है या नहीं हुआ है, ठीक है। अब ये सोलह दो सौ पिचहत्तर क्या है, इंश्योरेंस है ये तो।
एम एन स्टील, यहाँ पे कई पेमेंट दिख नहीं रहा है उनका। फेब्रुअरी में देखते हैं तो यहाँ पर भी लोन प्रोसेसिंग है सर, ये इंटरेस्ट ऑन सीसी लिमिट है, इंश्योरेंस है, क्योंकि इतना छोटा अमाउंट तो है नहीं, इतना बड़ा भी नहीं है। चलिए, तो यहाँ पे पेमेंट अभी हुआ नहीं है इस अकाउंट से। दूसरे अकाउंट से केंद्रा से देख लेते हैं सर, मार्च मंथ में कोई पेमेंट हुआ है क्या? पंद्रह आठ सौ चालीस, ये तो ई एम आई है, ये विमल अग्रवाल को किया उन्होंने छब्बीस मार्च को, ये पेमेंट भी नहीं हुआ। एच डी एफ सी से देख लेते हैं मार्च में सर कोई पेमेंट हुआ है क्या? ये भी नहीं, भी यहाँ पर भी नहीं हुआ है। चलो कोई बात नहीं, ये पेमेंट सर फेब्रुअरी का हुआ है नहीं हुआ, क्योंकि यहाँ पर तो एक्चुअल पेमेंट हुआ नहीं है। अब बात करते हैं सर मार्च मंथ का पेमेंट होगा जो अप्रैल में पे किया है। जैसे हमने क्लाइंट से पूछा था कि सर आपने अप्रैल में कौन सा पेमेंट किया हुआ है, तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो उन्होंने बताया कि सर हमने अप्रैल मंथ में इतना पेमेंट किया हुआ है, ठीक है। जैसे ये सर अप्रैल 2024 में इलेक्ट्रिसिटी का बिल अमाउंट कितना है, अट्ठारह दो सौ चार, अट्ठारह दो सौ छप्पन, ठीक है। तो ये एंट्री करनी है अपन को अट्ठारह दो सौ छप्पन। क्या एंट्री होगी सर? वाउचर में होगी, इकतीस मार्च 2024 को होगी। इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंसेस कितना है सर? अट्ठारह दो सौ चौबीस दो सौ चौपन टू इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंसेस पेबल, ठीक है, क्योंकि ये पेमेंट हमने अप्रैल में किया हुआ है, लेकिन एक्सपेंसेस कौन से मंथ ईयर का था? मार्च मंथ, यानी कि फाइनेंशियल ईयर 23-24 का था, और हमने पे कब किया? अप्रैल में। तो अप्रैल में कौन सा फाइनेंशियल स्टार्ट हो जाता है? 24-25। इसके लिए यहाँ पे हम एंट्री पास करेंगे, बीइंग एक्सपेंसेस रिकॉर्ड, ठीक है। अब इसी तरह से अगर आप पीएनएल में जाएंगे तो पीएनएल के अगर आप एक्सपेंसेस देखेंगे तो जैसे यहाँ पर एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंस है, अब सर उनकी जो सैलरी है वो two thousand five hundred rupees per month है, तो इसके हिसाब से अगर देखा जाए तो 12 महीनों की सैलरी कितनी होती है सर? थर्टी थाउजेंड रुपीज़ होती है।
अब थर्टी थाउजेंड रुपीज़ होती है, लेकिन यहाँ पर जो सैलरी डली हुई है twenty two thousand five hundred rupees की डली हुई है। तो सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ के, यानी कि जनवरी, फरवरी और मार्च तीन मंथ की जो सैलरी है उसका एक्सपेंसेस डालना रह गया है, यानी अभी तक उसको उसका पेमेंट नहीं किया है। तो इसकी भी हम एक प्रोविजंस बनाएंगे। प्रोविजंस इस तरह से बनाएंगे सर, इकतीस तीन दो हज़ार चौबीस accounting charges to accounting charges payable for the month of Jan, Feb, March, ठीक है, ओके। ये हमने कर दिया प्रोविजंस। अगर आप पीएनएल में देखेंगे, पीएनएल में इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस में, तो आपको यहाँ पे दिख जाएगा sir administrative expenses, accounting charges आपके थर्टी थाउजेंड आ गए। फिनेंशियल एक्सपेंसेस में सर कोई भी आपको प्रोविजंस बनाने की ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि ये सब कुछ आपके पेमेंट बेसिस पे है, इसलिए यहाँ पर आपको ज़रूरत उसकी नहीं है। और अगर आपके जैसे कोई आप रेंट पे कर रहे हैं तो ऐसे केसेस में आपके बारह मंथ के रेंट होते हैं, तो उसके लिए आपको प्रोविजंस बनाने की ज़रूरत है। कोई फिक्स वेजेस पे कर रहे हैं जो आप मार्च मंथ का अप्रैल में पे कर रहे हैं, या फिर जनवरी फरवरी मार्च का भी आप अप्रैल में पे कर रहे हैं, तो उसके लिए भी आपको प्रोविजंस बनाने की ज़रूरत है। अब एक और प्रोविजंस, जैसे यहाँ पर अगर आप देखेंगे प्रोविजंस में ये है ऑडिट फीस पेबल। जैसे प्रीवियस ईयर भी उन्होंने दस हज़ार का प्रोविजंस किया था, इस बार नहीं किया है, तो इस बार भी हम थर्टी फर्स्ट मार्च को प्रोविजंस की एंट्री पास कर लेते हैं, ठीक है। Audit fees to audit fees payable for financial year twenty three twenty four, ठीक है। तो ये अगर आप पीएनएल में जाएंगे तो आपको यहाँ पे ऑडिट फीस आ जाएगी सर। ये ऑडिट फीस टेन थाउजेंड रुपीज़ का एक्सपेंस आपका बुक हो गया और उसका पेमेंट नहीं किया, इसके लिए बैलेंस शीट के प्रोविजंस में चला गया सर ये ऑडिट फीस पेबल, ठीक है। ये एक्सपेंस सर आपका हो गया audit fees to audit fees payable, okay. तो इस तरह से आप यहाँ पे क्या करते हैं सर, प्रोविजंस क्रिएट करते हैं, और जो प्रोविजंस प्रीवियस ईयर के होते हैं इस साल अगर आपने उसका पेमेंट किया होता है तो उसके साथ में आप एडजस्ट करते हैं। तो आज के लेक्चर्स में आपने देखा कि सर प्रोविजंस कैसे क्रिएट करते हैं, कैसे देखना है कि हमें प्रोविजंस क्रिएट करने की ज़रूरत है या नहीं है, वो कैसे चेक करना है, वो सब कुछ आज हमने देखा। I hope कि इस लेक्चर्स में हम जो कुछ भी बताया वो आपको इजीली क्लियर हो गया। तो आज के लिए बस इतना। नेक्स्ट लेक्चर में हम नए टॉपिक्स के साथ में फिर से मुलाकात करते हैं। तब तक के लिए थैंक यू सो मच।